नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Live Agro में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सरसों की खेती के बारे में। इसमें बुआई के समय हमें क्या क्या डालना चाहिए और कौन सा बीज डालें, कितना डालें, उसी के साथ हमें इसका कल्टीवेशन करने में और कौन से न्यूट्रिएंट की आवश्यकता होती है, उसके बारे में भी हम जानेंगे। सरसों का रबी सीजन की तिलहनी फसलों में एक मुख्य रोग स्थान है। सरसों क्या एक कम खर्च में अधिक पैदावार देने वाली फसल है। तो इसमें हम कौन सी उच्च तकनीक अपनाकर पैदावार बढ़ा सकते हैं, इसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। अगर इसके तापमान और भूमि की बात करें तो इसे हम कौन कौन से क्षेत्र में लगा सकते हैं, तो इसके लिए लाल, काली, भुरभुरी, दोमट मिट्टी होती है, उस खेत में हम इसकी बुआई कर सकते हैं। करीबन इसका तापमान 25 से 30 डिग्री होना चाहिए। और अगर इसके कौन कौन से राज्य में इसकी खेती करी जाती है तो मुख्य तौर पर राजस्थान, गुजरात, हरियाणा, पंजाब, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र जैसे राज्यों में इसकी बुआई की जाती है। इसके अलावा भी कुछ क्षेत्रों में इसकी बुआई की जाती है। सरसों की अगर बुआई का सही समय देखें तो सितंबर माह के पहले सप्ताह से लेकर अक्टूबर माह के पहले सप्ताह तक हम इसकी बुआई कर सकते हैं, उससे हमें अच्छी पैदावार देखने को मिलेगी। दोस्तों, अगर इसमें हम उर्वरक की बात करें कि हमें इसमें कौन-कौन से खाद डालना चाहिए, तो बुआई के समय हमें इसमें डीएपी यानी कि डायअमोनियम फॉस्फेट आता है, जो अठारह छियालीस रहता है, वो हमें इसे ज़मीन में डालना चाहिए। और अगर पहला डोज जो कि 20 से 25 दिन पर हमें यूरिया के रूप में इसमें देना चाहिए, और एक यूरिया की मात्रा करीबन 60 दिन की अवस्था पर हमें इसमें देना चाहिए। अभी हमने डीएपी की बात करी थी कि ज़मीन में हमें डालना चाहिए, तो इसकी मात्रा कितनी होती है उसके बारे में भी हम जान लेते हैं। डीएपी एक एकड़ में एक बैग यानी कि 50 किलो हमें शुरू में डालना चाहिए। इसी के साथ 25 किलो पोटास एक एकड़ में मिलाना चाहिए। और अगर एक एकड़ की बात करें तो हम इसमें सल्फ़र भी मिला सकते हैं, जो कि तेल की मात्रा बढ़ाने में सहायक होता है। तो इसमें पाँच से छः किलो सल्फ़र हम एक एकड़ में मिला सकते हैं। इस फसल में कौन सा कीट लगता है, वो क्या हानि पहुंचाता है और उसकी रोकथाम कैसे करें, उसके बारे में हम बात करते हैं। इसमें मुख्य कीट है माहू, जिसे हम हरा तेला भी कहते हैं या हरा मच्छर कह सकते हैं। इसकी समस्या बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। ये एक हरे रंग का कीट होता है जो फलियां, पत्ते और जो तना होता है उसको नुकसान पहुंचाता है और फूल को भी रस चूस कर उसे हानि पहुंचाता है। इससे करीबन 25 से पचहत्तर तक परसेंट तक नुकसान देखने को मिलता है।
यह कीट तापमान बढ़ने पर बढ़ता है और इसका मुख्य प्रकोप दिसंबर माह और जनवरी माह में रहता है। अगर इसके रोकथाम की बात करें तो इसमें डाइमेथोएट जो कि तीस परसेंट इसी फॉर्मूलेशन में आता है, उसका एक लीटर कॉम्बिनेशन और उसके अलावा फेंटोथियान आता है जो पचास परसेंट इसी के फॉर्म में आता है, उसको एक लीटर दवा का कॉम्बिनेशन हम सात सौ से आठ सौ लीटर पानी में एक हेक्टेयर में छिड़काव कर सकते हैं। दोस्तों, अगर इसके कटाई की बात करें तो जब फलियां हल्की भी सूखने लग जाए या भुरभुरी होने लगे तब हमें इसकी कटाई कर लेना चाहिए। इसके अलावा अगर हम इसकी औसतन उपज की बात करें तो ये करीबन 25 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर देखने को मिलती है। ये थी बुआई से लेकर कटाई तक की कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। इसके अलावा इसमें कौन-कौन सी वैरायटी आती है जो अच्छी पैदावार देती है, उसके बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम जल्दी उस पर नया वीडियो बनाएंगे। धन्यवाद।